बहुत ही जल्दी बनने वाली सब्ज़ी। अगर आपके घर में कोई सब्ज़ी न हो तो इसे आप ज़रूर बनाइए। हेलो, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर। आज मैं आपको बता, बनाना सिखाऊँगी टमाटर और सेव की सब्ज़ी। इसे बनाने के लिए हम पैन में तेल लेंगे। तेल हम ज़्यादा थोड़ा लेंगे क्योंकि इसमें थोड़ा तेल लगता है, लेकिन आप कम या ज़्यादा ले सकते हैं। तेल हमारा गर्म हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा सरसों और थोड़ा सा जीरा, हाफ़ स्पून जीरा। अब इसमें हम थोड़ा सा डाल डाल देंगे हरी मिर्च। हरी मिर्च मैंने यहाँ पे ली है, तीन हरी मिर्च ली है। इसको छोटा छोटा कट करके मैंने इसमें डाल दिया है। अब इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा आधा स्पून हल्दी पाउडर और एक स्पून धनिया पाउडर। आधा स्पून मैंने लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है। अब इस सबको हम थोड़ा सा फ्राई करेंगे। थोड़ा सा फ्राई हो गया है अभी हमारे मसाले तो इसमें मैं थोड़ा एक कटा हुआ टमाटर छोटा छोटा इसमें मैं डाल दूँगी। अब इसको भी मैं थोड़ा सा चलाऊँगी और पकने दूँगी। इसमें मैंने दो टमाटर की प्यूरी डाल दिया है, क्योंकि सेव और टमाटर की सब्ज़ी है। तो टमाटर तो इसमें लगता है, मैंने तीन टमाटर लिया है, जिसमें एक टमाटर मैंने छोटा कट करके डाला है और दो टमाटर प्यूरी बना के डाला है मैंने इसमें। अब टमाटर को अच्छे से पकने के लिए हम इसमें स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे और इसे भी अच्छे से हम चला लेंगे। अब थोड़ा हम टमाटर को गलने के लिए छोड़ देंगे और इसे हम अच्छे से पका लेंगे। इसे हम बीच बीच में चलाते रहेंगे और इसको अच्छे से पकने के लिए हम ढक देंगे। हम खोल के चेक कर लेंगे। देखिए, हमारा टमाटर बहुत ही अच्छे से अब पक गया है। इसको थोड़ा हम चला के अच्छे से मिला लेंगे सारे टमाटरों को।
देखिए हमारा कलर भी चेंज हो गया है। भूनते भूनते अब इसमें हम डाल लेंगे आधा गिलास के लगभग पानी और इसको भी हम मिला लेंगे। टमाटर सेव की सब्ज़ी को हम बना के नहीं रख सकते हैं, उसे तुरंत ही खा जाना चाहिए, खाते समय ही बनाना चाहिए, नहीं तो फिर स्वाद उसका ख़राब हो जाता है। देखिए, हम ऐसा ही सेव भुजिया लेते हैं टमाटर सेव की सब्ज़ी बनाने के लिए, ना ज़्यादा मोटा ना ज़्यादा पतला। अब हम इसे भी डाल देंगे और इसको अच्छे से हम चला लेंगे। बस एक मिनट लगता है इसको डालकर पकाने में। इसमें मैंने आधा स्पून गरम मसाला डाल दिया है और ये कसूरी मेथी भी मैंने हाथ से क्रश करके डाल दिया। इसको भी मैंने मिला दिया अच्छे से। अब हमारी सब्ज़ी झटपट तैयार हो गई। अब मैंने गार्निश करने के लिए थोड़ा सा इस ऊपर से मैं धनिया पत्ता डाल दूँगी। इससे और सुंदर लगने लगेगी सब्ज़ी हमारी। और मैं गैस को ऑफ़ कर दिया है। देखिए कितनी अच्छी सब्ज़ी बनी है। इसे आप झटपट बनाइए और खाइए और कमेंट करके ज़रूर बताइए कि कैसा लगा आपको। और मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Please please subscribe.